Welcome to GK GS with Manish sir. आज 13 अगस्त 2022 है और आज के जितने भी महत्वपूर्ण Current Affairs हैं वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का पहला प्रश्न। आज का पहला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस 12 अगस्त को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? तो 12 अगस्त को अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। यह दिवस पहली बार 12 अगस्त 2000 को मनाया गया था। अब देखते हैं इस महीने में जितने भी इंपॉर्टेंट दिवस मनाए गए हैं वो हम एक बार रिवीजन करेंगे। तो पहला आपका है मुस्लिम महिला अधिकार दिवस 1 अगस्त को मनाया जाता है। राष्ट्रीय पर्वतारोहण दिवस 1 अगस्त को, वर्ल्ड लंग कैंसर डे 1 अगस्त को, पिंगली वेंकैया जयंती 2 अगस्त को, अंतर्राष्ट्रीय ट्रैफिक लाइट दिवस 5 अगस्त को, हिरोशिमा दिवस 6 अगस्त को। 6 अगस्त 1945 को अमेरिका के द्वारा जापान के हिरोशिमा शहर पे पहली बार परमाणु बम गिराया गया था, जिसका नाम था लिटिल बॉय। राष्ट्रीय भाला फेंक दिवस 7 अगस्त को, विश्व हथकरघा दिवस 7 अगस्त को। ये हथकरघा दिवस क्यों मनाया जाता है? तो यह दिवस 1905 में शुरू हुई स्वदेशी आंदोलन को याद के रूप में मनाया जाता है। भारत छोड़ो आंदोलन दिवस 8 अगस्त को, नागासाकी दिवस 9 अगस्त को। 9 अगस्त 1945 को अमेरिका के द्वारा जापान के नागासाकी शहर पे दूसरी बार परमाणु बम गिराया गया था, जिसका नाम था फैटमैन। विश्व हाथी दिवस 12 अगस्त को और अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस मैंने अभी जस्ट बताया 12 अगस्त को। 12 अगस्त को दो दिवस मनाए जाते हैं, विश्व हाथी दिवस और अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस। अब नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न आपका है कि भारत के उनचासवें मुख्य न्यायाधीश कौन बनेंगे? तो अभी जो भारत के अड़तालीसवें मुख्य न्यायाधीश है वो है रमनन, ठीक है। तो भारत के उनचासवें मुख्य न्यायाधीश जो बनेंगे आपके, वो बनेंगे न्यायमूर्ति उदय उमेश ललित। कौन बनेंगे? तो उनचासवें मुख्य न्यायाधीश बनेंगे न्यायमूर्ति उदय उमेश ललित। अब न्यायमूर्ति से और क्या-क्या प्रश्न बनेंगे आपके एग्जाम में, तो वो डिस्कस करते हैं। सबसे पहले तो यह है कि एन वी रमनन जो अभी वर्तमान में कार्यरत हैं अभी के मुख्य न्यायाधीश के पद पर, उनका कार्यकाल 26 अगस्त 2022 को खत्म होगा। और संविधान, संविधान के भाग 5 में अनुच्छेद 124 से 147 तक सर्वोच्च न्यायालय से संबंधित प्रावधान किए गए हैं। अनुच्छेद 124 में आपका सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना एवं उसके गठन संबंधित प्रावधान का वर्णन है। अनुच्छेद 126 में मुख्य कार्यकारी न्यायाधीश की नियुक्ति का वर्णन है, ठीक है, मतलब कार्यकारी न्यायाधीश की मुक्ति सॉरी नियुक्ति का वर्णन है। एक सौ अनुच्छेद एक सौ उनतीस उच्च न्यायालय को अभिलेख न्यायालय घोषित किया गया है आपका अनुच्छेद एक सौ उनतीस के तहत। सर्वोच्च न्यायालय में मुख्य न्यायाधीश सहित अन्य न्यायाधीश की कुल संख्या 34, अधिकतम 34 हो सकते हैं। ठीक है, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश के वेतन का निर्धारण जो करता है वो कौन करता है? संसद करता है। कौन करता है? संसद। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की सेवानिवृत्ति की आयु जो आपकी है वो है पैंसठ वर्ष। कितनी है? तो पैंसठ वर्ष। भारत के मुख्य न्याय प्रथम मुख्य न्यायाधीश जो थे आपके वो थे हीरालाल जकानिया। कौन थे? हीरालाल जकानिया भारत के प्रथम मुख्य न्यायाधीश थे। ठीक है, अब अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपका है कि हाल ही में अगस्त 2022 में उत्तराखंड के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो उत्तराखंड के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में क्रिकेटर ऋषभ पंत को नियुक्त किया गया है। किसे नियुक्त किया गया है? तो क्रिकेटर ऋषभ पंत को उत्तराखंड के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया है। उत्तराखंड, तो ऋषभ पंत का जन्म आपका उत्तराखंड के हरिद्वार में हुआ था। कहाँ हुआ था? तो उत्तराखंड के हरिद्वार डिस्ट्रिक्ट में आपका ऋषभ पंत का जन्म हुआ था। अब कुछ ब्रांड एम्बेसडर और भी अन्य भी हैं जो आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, वो हम देखते हैं। जैसे कि आपका मिंत्रा के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं आलिया भट्ट, फिनो पेमेंट बैंक के हैं पंकज त्रिपाठी, रियलमी के हैं के एल राहुल और गुड डॉट के ब्रांड एम्बेसडर हैं नीरज चोपड़ा। खेल गेम ट्वेंटी फोर इंटू सेवन के ब्रांड एम्बेसडर हैं आपके ऋतिक रोशन और game twenty game app A twenty three और थम्सअप के ब्रांड एम्बेसडर है शाहरुख खान। एडिडास के ब्रांड एम्बेसडर हैं मनिका बत्रा और ये मनिका बत्रा टेनिस प्लेयर है। तो एडिडास के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? मनिका बत्रा। और अभी हाल ही में उत्तराखंड राज्य के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो ये बने हैं ऋषभ पंत। कल मैंने बताया था उत्तराखंड के बारे में आपको कि उत्तराखंड में जितने भी जिले जितने भी जिले हैं उस सब जिले में एक संस्कृत गांव उत्तराखंड विकसित करेगा और उत्तराखंड आपका प्री प्राइमरी स्तर पर नई शिक्षा नीति को लागू करने वाला भारत का पहला राज्य बना है। वैसे अगर आपसे पूछा जाए कि नई शिक्षा नीति को लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है, तो भारत का पहला राज्य नई शिक्षा नीति को लागू करने वाला कर्नाटक बना है और दूसरे स्थान पे मध्य प्रदेश है। और प्री प्राइमरी स्तर पे कौन सा राज्य है? तो उत्तराखंड है आपका नई शिक्षा नीति को लागू करने वाला। अब अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपका है कि किस राज्य के मुख्यमंत्री ने बुनकरों के लिए नेथन्ना बीमा योजना की शुरुआत की है? सबसे पहले हम ये जानते हैं कि नेथन्ना बीमा योजना क्या है। तो अगर मान लीजिए किसी बुनकरों बुनकर की मृत्यु अगर हो जाती है तो उस व्यक्ति को पाँच लाख रुपये की राशि दी जाएगी और इस पाँच लाख रुपये की राशि देने के लिए तेलंगाना सरकार जो आपका है वो एल आई सी के साथ साझेदारी की है। किसके साथ? एल आई सी, भारतीय जीवन बीमा निगम, लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन के साथ आपका तेलंगाना सरकार ने समझौता की है। तो ये जो आपका है नेथन्ना बीमा योजना कहाँ लागू हुआ? तो मैंने जो बोल ही दिया अभी, कहाँ हुआ? तेलंगाना में हुआ। कहाँ पे लागू हुआ? तेलंगाना। अब तेलंगाना, तेलंगाना की राजधानी जो आपकी है वो है हैदराबाद। राजधानी क्या है? हैदराबाद। और हैदराबाद आपका मूसी नदी के किनारे है।
कहाँ है? मूसी नदी के किनारे है। तेलंगाना की स्थापना हुई थी 2 जून 2014 को। कब हुई थी? 2 जून 2014 को। तेलंगाना के गवर्नर हैं तमिलसाई सौंदरराजन और मुख्यमंत्री हैं के चंद्रशेखर राव। हैदराबाद जो आपका है इसको कहा जाता है पाक कला का शहर। पाक कला के शहर के नाम से जानते हैं हैदराबाद को, और हैदराबाद मूसी नदी के किनारे है। अभी हाल ही में एक रिपोर्ट आई थी, वो रिपोर्ट आई, उस रिपोर्ट में आपका सबसे अधिक खुले में शौच मुक्त गांव जो है आपका कौन बना है? तो सबसे अधिक खुले में शौच मुक्त गांव जो बना है आपका वो तेलंगाना बना है। और ये कब तक का रिपोर्ट है? तो 31 दिसंबर 2021 तक का रिपोर्ट है आपका। ये एक मंदिर है तेलंगाना में आपका काकतीय रुद्रेश्वर मंदिर या रमप्पा मंदिर, इसको अभी हाल ही में यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया गया। यूनेस्को, यूनेस्को के विश्व धरोहर की सूची में इसको शामिल किया गया है। UNESCO, United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation. फिर से एक बार बोल रहा हूँ मैं आपका, United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation. और इसका मुख्यालय जो आपका है वो फ्रांस के पेरिस में है। कहाँ पे है? फ्रांस के पेरिस में है। ठीक है। तेलंगाना में एक परियोजना है जिसका नाम है कोंडा पोचंपा सागर परियोजना, ये गोदावरी रिवर पे है। तेलंगाना में एक और परियोजना है जिसका नाम है कालेश्वरम परियोजना, ये भी गोदावरी नदी पर है। और तेलंगाना में एक और नया परियोजना है जिसका नाम है समकाका सागर परियोजना, समकाका सागर सिंचाई परियोजना, ये आपका गोदावरी नदी के ऊपर बना हुआ है और ये मुलुगु जिले में बन रहा है। ठीक है। तेलंगाना हाई कोर्ट की जो चीफ जस्टिस आपकी है वो है हेमा कोहली। कौन है? हेमा कोहली। कौन है? हेमा कोहली है। और यह पूरे भारत में एकमात्र अभी महिला चीफ जस्टिस है। ठीक है। तेलंगाना में मनाया जाता है बोनालू महोत्सव और कानुमा त्यौहार। बोनालू महोत्सव और, और कानुमा त्यौहार कहाँ मनाया जाता है? तेलंगाना में मनाया जाता है। अब अगला प्रश्न, हाल ही में किस वर्ष तक केंद्रीय मंत्रिमंडल ने प्रधानमंत्री शहरी आवास योजना को जारी रखने की मंजूरी दी है? ठीक है, तो फिर से क्वेश्चन बोल रहा हूं मैं, हाल ही में किस वर्ष तक केंद्रीय मंत्रिमंडल ने प्रधानमंत्री शहरी आवास योजना को जारी रखने की मंजूरी दी है? तो ये 2024 तक। कब तक? 2024 तक। तो प्रधानमंत्री शहरी आवास योजना क्या है? तो प्रधानमंत्री शहरी आवास योजना जो आपका है, इस योजना, यह योजना देश के शहरी क्षेत्रों में सभी लाभार्थियों को पक्के मकान उपलब्ध कराने के लिए केंद्र सरकार द्वारा लागू किया गया था। और ये लागू कब किया गया था? तो 2015 में ये लागू किया गया था। कब लागू किया गया था? 2015 में। और इसकी समय सीमा जो थी आपकी ये 2022 तक थी। कब तक थी? 2022 तक। मार्च 2022 तक इसकी समय सीमा थी। और यह कब तक रहेगा? तो 2024 तक ये योजना चलेगा आपका। कब तक चलेगा ये योजना? तो ये योजना आपका 2024 तक चलेगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है कि हाल ही में फिश एंड सी फूड नामक पुस्तक का विमोचन किसने किया है? तो फिश एंड सी फूड नामक पुस्तक का विमोचन आपका पुरुषोत्तम रूपाला ने किया है। किसने किया है? पुरुषोत्तम रूपाला ने आपका सी फूड fish and sea food नामक पुस्तक का विमोचन किया है। अब ये पुरुषोत्तम रूपाला कौन है? तो पुरुषोत्तम रूपाला जो आपका है वो केंद्रीय मत्स्य पालन एवं पशुपालन मंत्री हैं। कौन है? तो केंद्रीय मत्स्य पालन एवं पशुपालन मंत्री। अब इस साल के आए महत्वपूर्ण पुस्तक को हम देखते हैं और उसके लेखक कौन है उसको देखते हैं। तो ममता बिहाइंड 2021, ममता बिहाइंड 2021 नामक पुस्तक के लेखक है जयंत घोषाल। कौन है? Jayant Ghoshal. A little boy of India Ruskin Bond. Fearless governance, याद रखिएगा ये वाला बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका ये फियरलेस गवर्नेंस, इसके लेखक है किरण बेदी। बैचलर डेड पुस्तक, इसके लेखक हैं Tushar Kapoor. A nation to protect के लेखक हैं प्रियम गांधी मोदी। कौन है? प्रियम गांधी मोदी। एक पुस्तक और है आपका उड़ान एक मजदूर बच्चे की, इसके लेखक आपके हैं मिथिलेश तिवारी। और एक और आपका है how to earth God its beauty Sudha Murty. और नेक्स्ट पुस्तक आपका है अष्टांग योग, इसके लेखक हैं सोनू फोगट। कौन है? सोनू फोगट। एक बार फिर से रिवीजन करते हैं। ममता बिहाइंड 2021 के लेखक हैं Jayant Ghoshal. A little boy of India Ruskin Bond, fearless governance Kiran Bedi, bachelor deed पुस्तक के लेखक हैं Tushar Kapoor, a nation to protect के लेखक हैं प्रियम गांधी मोदी, उड़ान एक मजदूर बच्चे की के लेखक हैं मिथिलेश तिवारी और white how to earth God its beauty Sudha Murty और अष्टांग योग के लेखक हैं सोनू फोगट। कौन है? सोनू फोगट। अब अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न आपका है कि हाल ही में जापान का सर्वोच्च नागरिक सम्मान किसका? तो जापान का सर्वोच्च नागरिक सम्मान Chevalier de la Legion d'Honneur किसको दिया गया? तो एक कांग्रेस के नेता हैं शशि थरूर, उन्हीं को दिया गया। किनको दिया गया? तो एक कांग्रेस के नेता हैं शशि थरूर, उन्हीं को फ्रांस का सर्वोच्च नागरिक सम्मान से Chevalier de la Legion d'Honneur दिया गया। ठीक है, अब अगला, अब देखते हैं फ्रांस। तो फ्रांस की राजधानी क्या है? तो फ्रांस की राजधानी है पेरिस। कहाँ है राजधानी फ्रांस की? तो फ्रांस की राजधानी है पेरिस। और फ्रांस के प्रेसिडेंट आपके राष्ट्रपति जो आपके हैं वो है इमैनुअल मैक्रोन। कौन है? Emmanuel Macron. कौन है? इमैनुअल मैक्रोन जो आपके हैं वो फ्रांस के राष्ट्रपति हैं। तो यहाँ से एक और प्रश्न बनता है कि फ्रांस के राष्ट्रपति रहते कहाँ हैं? तो फ्रांस के राष्ट्रपति जो रहते हैं आपके वो रहते हैं एलसी पैलेस में। कहाँ रहते हैं? एलसी पैलेस में। एलिजाबेथ बोर्न, ये फ्रांस की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है। और ये फ्रांस की प्रधानमंत्री जो आपकी है वो यही है, एलिजाबेथ बोर्न। और ये फ्रांस की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है। फ्रांस की करेंसी है यूरो, मुद्रा क्या है? यूरो। और फ्रांस के पेरिस में आपका यूनेस्को का मुख्यालय है, इंटरपोल का मुख्यालय है, आर्थिक सहयोग और विकास संगठन का मुख्यालय है और यूरोपीय स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन का मुख्यालय फ्रांस के पेरिस में है। यूरोपीय स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना हुई थी आपका 1964 में। कब हुई थी? तो 1964 में आपका इसकी स्थापना हुई थी ESRO की। एक है आपका ESRO और एक है आपका ISRO। कौन है? एक है आपका ESRO और दूसरा आपका है ISRO। ISRO Indian space research organisation और ESRO European Space Research Organisation, इसकी स्थापना 1964 में हुई थी। और इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना जो हुई थी आपकी, वो हुई थी 1969 में। कब हुई थी? तो 1969 में इसकी स्थापना हुई थी। अब अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, हाल ही में किसने एक नया virtual space museum spark launch करने की घोषणा की है? हाल ही में किसने एक नया virtual space museum spark launch करने की घोषणा की है? तो कौन है? इसरो। इसरो ने अभी हाल ही में एक नया virtual space museum spark launch करने की घोषणा की है। ठीक है, मैंने कल बताया था आपको कि इसरो ने ही आपका भारत का सबसे छोटा रॉकेट लॉन्च किया है आपका, कहाँ से? तो आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा से इसरो। अभी मैंने जस्ट बोला आपका ISRO, Indian Space Research Organisation, इसकी स्थापना हुई थी 1969 में। कब हुई थी? तो 1969 में इसकी स्थापना हुई थी। डीआरडीओ जो आपका है, Defence Research and Development Organisation, इसकी स्थापना उन्नीस सौ अंठावन में हुई थी। कब हुई थी? तो उन्नीस सौ अंठावन में इसकी स्थापना हुई थी। ठीक है, और उन्नीस सौ अंठावन में एक और चीज़ की स्थापना हुई थी, नासा की भी स्थापना आपका उन्नीस सौ अंठावन में हुई थी। ठीक है, और मैंने अभी जस्ट बताया इसरो की स्थापना जो हुई थी आपकी, वो कब हुई थी? तो 1964 में हुई थी। कब हुई थी? तो 1964 में हुई थी। फिर से एक बार बोल दे रहा हूँ, इसरो की स्थापना इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन वाला इसरो, जिसका मुख्यालय बेंगलोर में है, इसकी स्थापना 1969 में हुई। और ESRO European Space Research Organisation की स्थापना आपका 1964 में हुई थी। नासा की स्थापना 1958 में हुई थी और डीआरडीओ की भी स्थापना आपका 1958 में हुई थी। बस अंतर यह है कि डीआरडीओ की स्थापना 1 जनवरी उन्नीस सौ अंठावन को हुई थी और नासा की स्थापना 29 जुलाई उन्नीस सौ अंठावन को हुई थी। अब इसरो, अभी मैंने जस्ट बताया इसरो के बारे में, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, इसका मुख्यालय कहाँ है? बेंगलोर में है। इसके संस्थापक थे विक्रम साराभाई और इसकी स्थापना हुई थी 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को। और इसके चेयरमैन वर्तमान में आपके हैं एस सोमनाथन। कौन है? एस सोमनाथन इसरो के चेयरमैन हैं। इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन ने देश का सबसे छोटा रॉकेट आंध्र प्रदेश से लॉन्च किया था और आंध्र प्रदेश में कहाँ से लॉन्च किया था? तो श्रीहरिकोटा से लॉन्च किया था। आंध्र प्रदेश के राजमुंदरी में आपका केंद्रीय तंबाकू अनुसंधान संस्थान है। क्या है? तो केंद्रीय तंबाकू अनुसंधान संस्थान है। अब आते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है आपका, हाल ही में किस राज्य सरकार ने जीएसटी की चोरी को रोकने के लिए, किसकी? तो जीएसटी चोरी को रोकने के लिए लक्की बिल ऐप लॉन्च किया है। तो अभी हाल ही में केरल राज्य सरकार ने आपका जीएसटी की चोरी को रोकने के लिए लक्की बिल ऐप लॉन्च किया है। केरल, केरल की राजधानी आपका तिरुवनंतपुरम है। क्या है? तो केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम, गवर्नर आरिफ मोहम्मद खान, मुख्यमंत्री पिनराई विजयन। राज्यसभा यहाँ पे 9 है और लोकसभा यहाँ पे 20 है। राज्यसभा के बारे में मैंने कल बताया था कि राज्यसभा का वर्णन भारतीय संविधान के अनुच्छेद 80 में है और लोकसभा का वर्णन भारतीय संविधान के अनुच्छेद इक्यासी में है और संसद का वर्णन भारतीय संविधान के अनुच्छेद 79 में है। राज्यसभा का वर्णन किस अनुच्छेद में है? 80 में है। लोकसभा का वर्णन किस अनुच्छेद में है? इक्यासी में है। और संसद का गठन का वर्णन किस अनुच्छेद में है? 79 में है। केरल में आपका पराम्बिकुलम नेशनल पार्क है, पेरियार नेशनल पार्क है और साइलेंट वैली नेशनल पार्क है। क्या है? साइलेंट वैली नेशनल पार्क जो आपका है केरल में है। और केरल में कौन सी घटनाएं हुई जो एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत महत्वपूर्ण है, तो देखते हैं आगे। आगे आपका है कि अभी हाल ही में केरल में क्या हुआ, तो ऑनलाइन सरकारी ई टैक्सी सेवा, जैसे कि ओला आपका है, तो ऑनलाइन सरकारी ई टैक्सी सेवा शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य केरल बना। संतोष ट्रॉफी 2022 का खिताब केरल ने पश्चिम बंगाल को हराकर जीता। राज्य का पहला वैज्ञानिक एटलस, वैज्ञानिक पक्षी एटलस केरल ने लॉन्च किया। मतलब इस एटलस में आपका कई तरह के पक्षियों की प्रजाति के बारे में बताया गया है। देश की पहली पेपरलेस अदालत जो बनी आपकी वो केरल हाईकोर्ट बनी। कौन बनी? तो केरल हाईकोर्ट जो आपका है वो देश की पहली पेपरलेस अदालत बनी। और मैंने कल बताया था आपका कि देश की पहली न्याय की घड़ी जो आपकी लगाई गई थी वो लगाई थी, लगाई गई थी गुजरात हाईकोर्ट में। ठीक है, अपनी खुद की इंटरनेट सेवा शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य केरल है। और मैंने अभी जस्ट बताया जीएसटी चोरी को रोकने के लिए लक्की बिल ऐप किसने लॉन्च किया है, तो केरल ने लॉन्च किया है। अब अगला प्रश्न देखते हैं। तो अगला प्रश्न है हमारा, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय शतरंज महासंघ एफ I D E द्वारा आयोजित चौवालीसवां शतरंज ओलंपियाड में किस देश ने स्वर्ण पदक जीता? तो उज्बेकिस्तान ने आपका स्वर्ण पदक जीता। कल भी मैंने क्वेश्चन इसके बारे में बताया था, वो आगे देखते हैं। तो अभी फिर से इसको रिवीजन करते हैं। अंतर्राष्ट्रीय शतरंज महासंघ एफ I D E द्वारा आयोजित चौवालीसवां शतरंज ओलंपियाड में किस देश ने स्वर्ण पदक जीता? तो उज्बेकिस्तान ने जीता। अब ये जो आपका चौवालीसवां शतरंज ओलंपियाड हुआ ये कहाँ हुआ? तो ये जो चौवालीसवां शतरंज ओलंपियाड हुआ वो भारत में हुआ। कहाँ हुआ? भारत में। कहाँ पे हुआ? तो भारत की राज, भारत का एक राज्य है तमिलनाडु और उसकी राजधानी चेन्नई में हुआ। कहाँ पे हुआ? और चेन्नई में आपका जवाहरलाल इंडोर स्टेडियम में हुआ। समापन भी यहीं पे हुआ था और उद्घाटन भी यहीं पे हुआ था, जवाहरलाल इंडोर स्टेडियम में। ठीक है, अब देखिए तो अभी हाल ही में चौवालीसवां शतरंज ओलंपियाड में उज्बेकिस्तान ने स्वर्ण पदक जीता और अर्मेनिया ने कौन सा पदक जीता? तो अर्मेनिया ने आपका जीता रजत पदक और भारत ने जीता कांस्य पदक। भारत ने क्या जीता? कांस्य पदक। अब बात करते हैं उज्बेकिस्तान के बारे में। उज्बेकिस्तान की राजधानी है ताशकंद, करेंसी है उज्बेकिस्तानी सोम और प्रेसिडेंट है आपके शवकत मिर्जियोयेव। कौन है? शवकत मिर्जियोयेव। अब हम आगे बात करते हैं, आगे आपका देखिए, ये जो शतरंज ओलंपियाड का आयोजन होता है वो दो वर्षों के अंतराल पे होता है। कितने वर्षों के अंतराल पे होता है? दो वर्षों के अंतराल पे होता है। चौवालीसवां शतरंज ओलंपियाड जो आपका हु-, हुआ ये चेन्नई में हुआ। कहाँ हुआ? चेन्नई में। पैंतालीसवां जो होगा आपका वो कब होगा? चौबीस में होगा, क्योंकि मैंने क्या बोला, दो वर्ष के अंतराल पे होता है। तो पैंतालीसवां शतरंज ओलंपियाड आपका बुडापेस्ट में होगा, हंगरी की राजधानी है बुडापेस्ट। छियालीसवां शतरंज ओलंपियाड जो होगा आपका ये उज्बेकिस्तान में होगा, और चौवालीसवां वाला जो मेडल जीता है आपका स्वर्ण मेडल, वो उज्बेकिस्तान ने ही जीता है। ठीक है, अब देखिए तो इंटरनेशनल चेस फेडरेशन, इसका मुख्यालय लुसाने में है और लुसाने स्विट्जरलैंड में है। ठीक है, इसकी स्थापना हुई थी 1924 को। कब? तो 20 जुलाई 1924 को आपका इंटरनेशनल चेस फेडरेशन की स्थापना हुई थी। तो ये थे आपके आज के महत्वपूर्ण Current Affairs जो आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण थी। अब मैंने जो कल बताया था आपका, उस Current Affairs को हम वन लाइनर में रिवीजन करते हैं। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं। कल वाले Current Affairs जो मैंने बताए थे आपका, उसका रिवीजन देखते हैं। ठीक है, मैंने बताया था आपको पिछले दिन कि भारत रंग महोत्सव का आयोजन कहाँ हुआ? मुंबई में हुआ। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने रेडियो घोष का शुभारंभ किया? तो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने। वज्र प्रहार सैन्याभ्यास भारत और किस देश के बीच हुआ? तो अमेरिका के बीच हुआ। दनूरी नामक चंद्रयान मिशन किस देश ने लॉन्च किया? दक्षिण कोरिया ने लॉन्च किया। जुलाई महीने का ICC player of the month किसे दिया गया? तो प्रभात जयसूर्या, जयसूर्या को दिया गया पुरुष के लिए, और महिला के लिए एम्मा लैम्ब को दिया गया। पापुआ न्यू गिनी के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? जेम्स मारेब बने हैं। कौन बने हैं? जेम्स मारेब। किस राज्य सरकार ने उच्च शिक्षा में 100% नई शिक्षा नीति लागू करने की घोषणा की है? तो गोवा ने। और मैंने कल बताया था कि गोवा में दूध सागर झरना गोवा में है। नई शिक्षा नीति को लागू करने वाला पहला राज्य कौन है? कर्नाटक है। प्री प्राइमरी स्तर पर नई शिक्षा नीति को लागू करने वाला पहला राज्य कौन है? उत्तराखंड है। कौन है? उत्तराखंड है। अब देखिए अगला, हाल ही में किस राज्य ने आज़ादी के 75 साल पूरे होने पर इंडिया की उड़ान पहल लॉन्च की? तो किसने लॉन्च की? गूगल ने। और गूगल का मुख्यालय कैलिफोर्निया में है और गूगल के सीईओ हैं सुंदर पिचाई। ठीक है, अब किस राज्य सरकार ने प्रत्येक जिले में एक संस्कृत गांव विकसित करने का निर्णय लिया है? तो उत्तराखंड ने। किसने लिया है? उत्तराखंड ने लिया है। आज मैंने ब-, कल मैंने बताया था आपको विश्व शेर दिवस कब मनाया गया? 10 अगस्त को मनाया गया। कब मनाया गया? 10 अगस्त को। विश्व जैव ईंधन दिवस कब मनाया गया? तो ये भी 10 अगस्त को मनाया गया। कॉमनवेल्थ गेम पदक तालिका में कौन सा देश प्रथम स्थान पर रहा? तो ऑस्ट्रेलिया रहा। कौन सा देश रहा? ऑस्ट्रेलिया रहा। ठीक है, कि ऑस्ट्रेलिया को कुल कितने मेडल मिले? तो 178 मेडल ऑस्ट्रेलिया को मिले। कॉमनवेल्थ गेम पदक तालिका में भारत का स्थान क्या रहा? फोर्थ रहा। इनको, इसको कितना मिला? 61 मेडल मिला। पंचामृत योजना कहाँ शुरू हुआ? उत्तर प्रदेश में। क्यों शुरू हुआ? तो किसानों की आय को दुगना करने के लिए शुरू हुआ। किस देश के प्रसिद्ध फैशन डिजाइनर इसे मियाके का निधन हुआ है? तो जापान। कल मैंने यहाँ से ये बताया था, सॉरी कल मैंने ये बताया था। लक्ष्मण सेन बैडमिंटन से हैं और इसने राष्ट्रमंडल खेल 2022 में कौन सा पदक जीता? तो स्वर्ण मेडल जीता। कौन सा मेडल जीता? स्वर्ण मेडल। कर्नाटक राज्य का सर्वोच्च नागरिक सम्मान कर्नाटक रत्न 2022 से किसे सम्मानित किया गया? तो पुनीत राजकुमार को मरणोपरांत सम्मानित किया गया। ठीक है, अब देखिए अगला देखते हैं। आगे मैंने बताया था शतरंज ओलंपियाड 2026 का आयोजन कहाँ होगा? उज्बेकिस्तान में होगा। और इस बार जो हुआ है वो इसी ने जीता है, गोल्ड मेडल जीता है। किसने जीता? तो गोल्ड मेडल जीता इसने। कॉमनवेल्थ गेम 2022 के समापन समारोह के ध्वजवाहक कौन थे? तो निखत जरीन और शरद कमल थे। और समापन समारोह के ध्वजवाहक कौन थे? तो मनप्रीत सिंह और पीवी सिंधु। ठीक है, आपके फिर से एक बार, समापन के कौन थे? तो निखत जरीन और सर, शरद कमल। और उद्घाटन के कौन थे? तो मनप्रीत सिंह और पीवी सिंधु। तो ये आपके कल के, कल जो मैंने बताए थे यानी कि पिछले दिन जो बताए थे वो थे रिवीजन, और आज जो मैंने बताए थे वो ऊपर थे। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक करें और शेयर करें। ठीक है, धन्यवाद।